नमस्कार, cnews Bharat में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज फैजुल्लागंज द्वितीय के अंशुल विहार कॉलोनी बसाने वाले के रस्तोगी बिल्डर्स परिवार द्वारा अंशुल विहार कॉलोनी में राम मंदिर के लिए जमीन देते हुए राम मंदिर का शिलान्यास किया गया। यहाँ मंदिर का शिलान्यास तो हो गया, पर यहाँ के स्थानीय निवासी अब तक विकास की राह देख रहे हैं। और जब रस्तोगी बिल्डर्स के प्रमुख निधि रस्तोगी और उनके पुत्र शाश्वत रस्तोगी से कॉलोनी की बुनियादी सुविधाओं के बारे में जानकारी मांगी गई तो उन्होंने किसी भी तरह के कोई वादे नहीं करने की बात कही। कुल मिलाकर कहें तो उनका कहना था कि उन्होंने कोई भी वादा यहाँ के खरीदारों से नहीं किया था। रस्तोगी बिल्डर्स द्वारा कोई भी संतोषजनक उत्तर नहीं दिया गया। पर बड़ा सवाल है कि बिना किसी नक्शे के कॉलोनी बसाई जा सकती है क्या? क्या बिना किसी बुनियादी सुविधाओं के कॉलोनी बस सकती है? cnews Bharat खोलेगा परत दर परत सभी आखिर राज आखिर क्या है बदइंतजामी का सरताज। चलो तो आपको कुछ महीने पीछे ले चलते हैं, जब cnews Bharat की अंशुल विहार कॉलोनी का समस्याओं की जानकारी लेने पहुंची थी। यहाँ के निवासियों द्वारा खुलकर यहाँ की बदइंतजामी की बात की थी तो एक ताज्जुब हुआ कि एक तरफ तो योगी सरकार जीरो टॉलरेंस नीति के बड़े बड़े दावे करती है, तो वहीं एक तरफ जहां सरकार खुद बैठती है, बड़ी बड़ी योजनाएं और नीति बनाती है, उसी लखनऊ में योगी सरकार की नाक के नीचे ही अवैध कॉलोनी बसाने की व्यवस्था जारी है, जहां नियमों के मुताबिक कॉलोनी बसाने को लेकर बाकायदा बुनियादी व्यवस्थाओं की जानकारी और नक्शा बिल्डर्स को सरकारी महकमे को उपलब्ध कराना अनिवार्य है। इसके बावजूद लगातार नियमों की अनदेखी कर अवैध कॉलोनियां बनाकर जनता को लगातार ठगा गया। पर अब जनता जाए तो कहाँ? ये हम नहीं कह रहे हैं, ये हाल बताया है यहाँ के निवासियों ने, जो अब तक परेशान हैं। कभी बारिश में जलभराव के चलते तो कभी मच्छरों के चलते और पानी सप्लाई के कारण। हालांकि कुछ समस्याओं का वैकल्पिक निस्तारण हमारी खबर के असर के चलते हुआ, पर आज भी यहाँ लोग समस्याओं के चलते परेशान हैं, सुनवाई कहीं नहीं है। निवासियों का कहना था कि पार्क की बात भी की गई थी, पर अब तक कोई पार्क नहीं बनाया गया। और तो और कुछ लोगों ने नाम न लेने की शर्त पर यह भी बताया कि रस्तोगी बिल्डर्स द्वारा सरकारी चक रोड का बड़ा हिस्सा भी अपना जमीन बताते हुए लोगों को दे दिया गया। तमाम सवाल सामने हैं कि क्या सरकार का कोई डर नहीं है? यहाँ नगर निगम आंख मूंद कर बैठा हुआ है, जिसको हाउस टैक्स तो चाहिए पर व्यवस्था नहीं सुधारेंगे, ना ही अवैध कॉलोनियों के खिलाफ कोई जांच या अभियान चलाएंगे। पर आज जब cnews Bharat की टीम ने रस्तोगी डेवलपर्स से बात की तो उनके द्वारा स्पष्ट कहा गया कि हमने यहाँ के निवासियों से कोई वादा नहीं किया, हम विकास कर रहे हैं और किसी को कोई समस्या नहीं है, आपको गलतफहमी है, पर अब समय आ गया है इस अव्यवस्था को लेकर अब प्रशासनिक पड़ताल जरूरी है, तभी दूध का दूध और पानी का पानी हो सकेगा।
भद्रता की जाती है
और इस पानी के लिए रस्तोगी जी से एक बार नहीं, कम से कम 50 बार कहा गया। जब ये कह रहे हैं कि नाला नहीं बना, जब ये नालियां बनवा रहे हो तो तुमको नहीं पता है ये नालियां कहाँ गिरेंगी जाके, तुम्हारे प्लाट में भरेंगे, ये तुम देखोगे या हम देखेंगे।
भाई। इसकी व्यवस्था कॉलोनी के जो कॉलोनी।
हम लोगों को कोरे आश्वासन दिए कि यहाँ पार्क बनाएंगे, पानी की टंकी बनाएंगे, हॉस्पिटल की जगह छोड़ेंगे, सारा सीवर लाइन करके देंगे, बिजली के खंभे लगाएंगे। मैंने ये लाइट और ये रोड बड़े प्रयासों से शुरुआत में यहाँ पर लेके आए। जो कॉलोनी डेवलपर हैं उनकी टोटल गलती है, जिसकी वजह से यहाँ प्लान जो है वो डिसप्लान्ड है।
हैं हम अंशुल विहार कॉलोनी के सभी सदस्यों के कर कमलों के द्वारा जितने भी लोग हैं, हम लोग यहाँ पे मंदिर और सड़क निर्माण, नाली निर्माण और जो भी बेसिक डेवलपमेंट जो सोसाइटी मांगती है सभी के योगदान से करा रहे हैं। जो भी वरिष्ठ नेता हैं, वरिष्ठ लोग हैं, वो अपना पूरा जो अपना योगदान दे सकते हैं वो दे रहे हैं। स्वच्छता का काम देखा जा रहा है। अभी यहाँ पे शिलान्यास का उद्घाटन किया गया, दो और शिलान्यास और एक लोकार्पण है। हम लोग भगवान राम को अपने एक भूमि दान दे रहे हैं, जिसमें यहाँ पे अरे अब कैसे कहें उसको कि
भगवान राम को दान दे रहे हैं।
मंदिर के लिए, भगवान राम के मंदिर के लिए।
मंदिर के लिए, कि भगवान नाम भगवान के लिए, कि एक भगवान राम के लिए एक ज़मीन हम लोग अपने दान दे रहे हैं कि मतलब उसमें मंदिर बने और जो भी यहाँ पे लोग रहते हैं वो जैसे दशहरा है या फिर होली है, उनके पास जितने भी त्यौहार हैं पावन रहें, बढ़िया रहें और खुश रहें सब, यही कोशिश है।
जी जी जी, मंदिर के लिए। और कौन कौन सी योजनाएं अभी लेके आने वाले हैं यहाँ के लिए, विस्तार के लिए, विकसित करने के
अब देखिए बेसिक जो डेवलपमेंट है, हम लोगों ने दो सड़कें और 1000 फुट नाली प्लस बनवाना शुरू कर दी है। जो सफाई है, सीवर का काम करवा रहे हैं,
सीवर का काम यहाँ पे चल रहा है।
लिए?
जो कि बेसिक एक डेवलपर कराता है। और बाकी अपना एक हमने
हम लोगों ने एक ज़मीन दी थी अब ट्रांसफार्मर के लिए, हमारे हस्बैंड ने दी थी, जहाँ पे इतनी समस्या थी बिजली की, तो उन्होंने एक ज़मीन दी है ताकि हमारे यहाँ के लोगों को कोई परेशानी ना हो, जिससे उनको एक ट्रांसफार्मर वहाँ रखा गया सरकार की तरफ से।
एक ज़मीन ट्रांसफार्मर
और अभी ये एक मंदिर के लिए ज़मीन दी है, ये सब हमारे पति ने सब अपने उसमें दिया है।
और एक और चीज़
तो वो तो चाहते थे कि हमारा जो भी है, हमारे साथ साथ हमारी कॉलोनी वासी सब लोग आगे बढ़ें, तब सबका विकास हो। इन लोगों का कष्ट उनका कष्ट था, हमेशा कोई प्रॉब्लम होती थी वो पहुंचते थे, हमेशा उसका निवारण किया जाता था। और आज भी हम उनके पुत्र, मैं, मम्मी, सब लोग जो हैं इसी के लिए कि किसी उनकी जो भी इच्छा थी हम लोग पूरी कर सकें आगे।
बेहतर बेहतर काम कर रहे हैं, पर सुनने में ये भी आया था कि जो पार्क थे उनका अभी तक निर्माण नहीं हुआ है।
देखिए, हम लोगों ने कभी किसी से कोई वादा नहीं किया था और सिर्फ हम लोगों ने प्लॉट दिए थे, लेकिन आगे देखिए हम लोग जो कर सकते थे, हम लोग उनकी जो दे सकते थे वो हमने किया।
जी। सोसाइटी में जब बना रही थी वादा तो किया होगा कि ये आपको मिलेगा, कोई वादा नहीं किया था क्योंकि लोगों
नहीं, हमने कोई वादा नहीं किया था, कोई वादा नहीं किया था।
रजिस्ट्री भी करते उस कुछ लिखते नहीं है।
नहीं, लोगों को कहना है कि जो पार्क थे उस जमीन पर भी जो मकान बना दिए गए।
नहीं, हम लोगों पे कभी, आप किसी से भी पूछ लीजिए, यहाँ पे जितने भी लोग हैं,
नहीं नहीं, कोई नहीं है, कहीं कुछ नहीं है।
अच्छा अच्छा,
देखिए, आज खुशी का दिन है, विवाद मत कीजिए। ये मेरे,
चलिए ठीक है, धन्यवाद जी।
मैं बताना चाहता हूँ, सोसाइटी जिसे बनी है, जी जी, मैं सोसाइटी का ही
बता दीजिए। हाँ, आप सोसाइटी में हैं?
ये हमारे उपाध्यक्ष।
मेंबर हूँ, मैं उपाध्यक्ष हूँ सोसाइटी का।
हाँ बताइए। हाँ हाँ
अंशुल विहार आवासीय सोसाइटी के नाम से सोसाइटी रख दी गई है, ठीक है।
जी, अच्छा जी जी,
जो हमारे रस्तोगी परिवार हैं, जो विकास किया है वो बहुत भरपूर किया है, जो उसकी सोचने में तुलना नहीं है, बहुत बढ़िया विकास किया।
हाँ हम्म उपाध्यक्ष होने के नाम बता रहे हैं, जनता के नाम बता रहे हैं?
नहीं नहीं, जनता के पक्ष बोल रहा हूँ मैं, उससे पहले ही था
आप जनता से किसी से पूछ लीजिए।
जी जी, नहीं रोड तो बनी है, देखा मैंने।
मैं। विकास कई रोडों को MLC साहब ने बनवाया, रोडें बनी है, MLC साहब ने, मुकेश शर्मा जी ने, MLC साहब ने बनवाई है रोड।
अच्छा
काफ़ी रोडें विकास यहाँ भी किया है और रोड हो रही है।
जी,
यहाँ पे कोई विकास के नाम से कोई रुका नहीं है, सब हो रहा है ऑलरेडी, ठीक है।
ठीक है, धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए cnews Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।